हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज हम पढ़ेंगे वर्गमूल तथा घनमूल। तो वर्गमूल पढ़ने से पहले हम दी हुई संख्या का वर्ग निकालना सीखेंगे। अगर हम कोई भी संख्या ले लेते हैं, उसको उसी संख्या से मल्टीप्लाई करते हैं, हमको एक नई संख्या मिलती है और जो नई संख्या मिलती है वो दी हुई संख्या की क्या होती है, वर्ग होती है। अब हम कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे हमने टू लिया है, टू को क्या करा है, टू से मल्टीप्लाई किया है और हमको क्या मिल गया है, फोर, यानी टू का वर्ग कितना है अपना, फोर है। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं थ्री। हमने थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई किया और हमको क्या मिल गया, नाइन, यानी थ्री का वर्ग क्या मिला हमको, नाइन। अब हम सीख रहे हैं वर्गमूल कैसे निकालें। हमने एक संख्या ले ली फोर, हमने संख्या ली है। अब हम इसका क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। अब फोर का गुणनखंड करने पे हमको टू इंटू टू मिलता है। ऊपर मैंने गुणनखंड करके यहाँ पे आपको दिखाया है। अब इन गुणनखंड में से हम दो हमको क्या मिले, टू इंटू टू किया यानी फोर मिल गया। अब इन टू में से हम क्या करेंगे, एक पेयर में से एक को छांट के नीचे लिखेंगे, यानी रूट फोर का हमको वर्गमूल कितना मिला, टू मिला। अब हमने एक संख्या फिर से एक ले ली है नाइन, नाइन का हमने फिर से गुणनखंड किया, हमें गुणनखंड करने के बाद क्या मिला, थ्री इंटू थ्री। अब इन दोनों पेयर में से हम एक थ्री को नीचे लिख देंगे, यानी नाइन का वर्गमूल हमको क्या मिल गया है, थ्री। अब हम देखते हैं घन कैसे निकालें। घन निकालने के लिए किसी दी हुई संख्या को तीन बार गुणा करना होता है और जो हमको संख्या मिलेगी गुणा करने के बाद वह उस संख्या का क्या होगी, घन होगी। जैसे हमने एग्जाम्पल लिया टू, टू को हमने तीन बार गुणा किया यानी तीन बार हमने इसको मल्टीप्लाई किया, हमको क्या मिल गया, एट, यानी टू का जो घन मिला हमको क्या मिला, एट मिला। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं थ्री का। थ्री को हमने तीन टाइम गुणा किया और गुणा करने के बाद हमको ट्वेंटी सेवन मिला, यानी थ्री का घन कितना मिला, ट्वेंटी सेवन। हम इसके साथ सीखेंगे घनमूल कैसे निकालें। जो हमने एक संख्या ली है एट, इसका भी क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। गुणनखंड करने के बाद हमको तीन बार टू मिल रहा है। इन, इन तीन बार जो टू मिला है इसमें से हम एक टू को निकाल के नीचे लिख देंगे, यानी एट का घनमूल कितना क्या होगा, टू होगा। यानी तीन टू में से हम क्या करेंगे, सिर्फ एक ही टू को क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। और वर्गमूल में हम, हम दो का पेयर बना रहे थे और घनमूल में हम क्या बनाते हैं, तीन का पेयर बना रहे हैं। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल देख रहे हैं ट्वेंटी सेवन का। ट्वेंटी सेवन का हमने जब गुणनखंड किया और इसका घनमूल निकालने के तो हमको कितने थ्री मिल रहा है, थ्री थ्री मिले, नहीं तीन तीन मिले। अब इन तीनों में से हम एक तीन निकाल के अलग रख देंगे और यह क्या होगा, ट्वेंटी सेवन का हमारा क्या हो जाएगा, घनमूल हो जाएगा। आई होप आपको घन निकालना, वर्ग निका, वर्ग निकालना और वर्गमूल तथा घनमूल निकालना आ गया होगा। अब हम इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे इस वीडियो में।
क्वेश्चन आपके सामने है, ग्यारह होल वन अपॉन नाइन का वर्गमूल ज्ञात करो। क्वेश्चन में हमसे पूछा है, हमको क्या दिया है, मिश्रित संख्या दी है, इसका हमको क्या करना है, वर्गमूल फाइंड करना है। अब मिश्रित संख्या को हमको क्या, क्या करना पड़ेगा, सिंपल संख्या में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे हम ग्यारह इंटू नाइन करेंगे, ग्यारह नंबर निन्यानबे, निन्यानबे में हम क्या कर देंगे, एक ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड अपॉन नाइन। हमको क्या मिल गई है, सिंपल संख्या मिल चुकी है। अब हमको क्या करना है, इसका वर्गमूल निकालना है। तो वर्गमूल निकालने के लिए हम इसका वर्गमूल का साइन लगा देंगे। अब हम करेंगे हंड्रेड का गुणनखंड करेंगे। जब हम हंड्रेड का गुणनखंड करने जाएंगे तो इसमें हम सीधे सीधे टेन से डिवाइड दे सकते हैं। टेन वन जा टेन और जीरो बचेगा। फिर से हमने टेन से डिवाइड दिया, टेन वन जा टेन, यानी हंड्रेड के हमने जब गुणनखंड किया हमको क्या मिला, टेन के दो पेयर मिल गए। अब इन दो पेयरों में से हम क्या करेंगे, एक पेयर को नीचे लिख लेंगे और यह यह क्या हो जाएगा, हंड्रेड का वर्गमूल हो जाएगा, यानी टेन हमारा हमको यहाँ पे मिल गया। अब हम हमको अब हमें नाइन का वर्गमूल करना है। जैसे मैंने पिछले बताया था, अभी पीछे बताया था, नाइन का वर्गमूल कितना होता है, थ्री होता है। मैं आपको यहाँ पे करके दिखाऊंगा। नाइन को लिखेंगे, थ्री से डिवाइड देंगे, थ्री थ्री जा नाइन, फिर बचेगा थ्री, फिर आ जाएगा थ्री वन जा थ्री, यानी थ्री के हमको क्या, थ्री कितने मिल गए हमको, टू और थ्री मिल चुके हैं। इन दोनों थ्री में से हम क्या करेंगे, एक थ्री को नीचे लिख देंगे, यानी नाइन का हमने जब गुणनखंड किया तो हमको मिला थ्री इंटू थ्री। इस थ्री में से जब हम वर्गमूल निकालते हैं तो हमेशा दो में से एक को लिखते हैं, यानी थ्री आ गया। नाइन का वर्गमूल क्या आ गया, थ्री। और नीचे वाली संख्या को बोलते हैं अंश, ऊपर वाली संख्या को बोलेंगे हर, यानी अंश हमारा हंड्रेड है और हर क्या है नाइन, तो इसका वर्गमूल आ गया अपना ten upon three. I hope आपके समझ में आया होगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्गमूल का साइन लगाए, एटी वन अपॉन हंड्रेड का मान ज्ञात करो, यानी हमको भी इसमें भी क्या करना है, वर्गमूल फाइंड करना है। हम इसका वर्गमूल फाइंड करेंगे। यहाँ पे अंश हमारा एटी वन है और हर कितना है हंड्रेड। अभी मैंने आपको बताया था हंड्रेड का वर्गमूल अभी फाइंड किया था मैंने, हंड्रेड का वर्गमूल कितना होता है टेन। और एटी वन का क्या करेंगे, यहाँ पे हम गुणनखंड करने जा रहे हैं। देखो एटी वन में किसके डिवाइड जाती है, नाइन से इंटू कर लेते हैं इसको, नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन फिर थ्री से देते हैं। देखो नाइन यहाँ आगे फिर से नाइन से देते हैं, नाइन वन जा नाइन जल्दी से हो जाएगा, ठीक है। तो देखो एट्टी वन का हमने जब वर्गमूल निकाला तो नाइन इंटू नाइन, यानी इन दोनों पेयर में से क्या कर लेंगे, एक को नाइन हम नीचे लिखेंगे, तो एट्टी वन का वर्गमूल कितना आ गया नाइन, तो इसका आंसर हो जाएगा नाइन अपॉन टेन, ठीक है। यहाँ पर आंसर क्या हो गया हमारा नाइन और हर क्या हो गया टेन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम करने जाएंगे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर और फाइव के वर्गों का योग कितना होगा। अभी मैंने आपको बताया था वर्ग, वर्गों का योग पूछा है तो पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा, फोर का वर्ग। वर्ग निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, उसी संख्या को उसी संख्या से क्या करना पड़ता है, मल्टीप्लाई करना पड़ता है। यानी फोर का वर्ग कितना हो जाएगा अपना सिक्सटीन, और फाइव का वर्ग क्या होगा, फाइव इंटू फाइव यानी ट्वेंटी फाइव। अब क्या करेंगे हम इसको ऐड कर लेंगे, सिक्स फाइव जा अलेवन और टू और थ्री एक फोर, फोर्टी वन हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। इन दोनों के वर्गों का योग क्या होगा, फोर्टी वन। अगर हमसे इसका योग का योग कितना होगा, ऐसा क्वेश्चन में ये होता है योग का अंतर बताओ, तो क्या करते हैं ट्वेंटी फाइव में से क्या करते हैं सिक्सटी को क्या करते हैं माइनस कर देते हैं, यानी पच्चीस में से सोलह को घटाते तो हमको क्या मिल जाता, फिफ्टीन में से घटता तो नाइन। तो इनका योग का अंतर क्या होता, नाइन होता, और इनके योग का योग वर्गों का योग क्या है, फोर्टी वन है। दोनों क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर करा दिए हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, four four forty four into fifty five upon twenty का वर्गमूल ज्ञात करो। यानी हमसे क्वेश्चन में पूछा है, इसका मान हमको फाइंड करना है। क्या है क्वेश्चन, चौवालीस गुणा पचपन अपॉन बीस। अब देखो पचपन और बीस क्या हो जाता है, फाइव से कटता है। हम इसको क्या कर ले, कर लेते हैं, फाइव से काट देते हैं। पाँच चक्को बीस, पाँच कम पाँच, पाँच कम पाँच, यानी हमको क्या मिल गया नेक्स्ट लाइन में वर्गमूल का साइन लगाएंगे, forty four into eleven upon four. ठीक है, नेक्स्ट लाइन में हम लिखते हैं, और चौवालीस को क्या लिख सकते हैं हम, अलेवन इंटू फोर, यानी ग्यारह चक्को चौवालीस इंटू अलेवन अपॉन फोर है। इस फोर से फोर कट जाएगा, अलेवन इंटू अलेवन यानी रूट के अंदर क्या है हमारा वर्गमूल के अंदर क्या है, अलेवन इंटू अलेवन। ठीक है, अब इन दोनों में से क्या है, एक अलेवन हम बाहर लिखेंगे तो ये वर्गमूल का साइन हट जाएगा और क्या आ जाएगा इसका सॉल्व करके अलेवन हमारा क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। जो हमसे क्वेश्चन पूछा था इसका मान ज्ञात करो, इसका मान क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा अलेवन। यह है इसका मान अलेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, रूट एक सौ चौवालीस गुणा रूट चौसठ का मान निम्न में से कौन सा है। क्वेश्चन में आपको चार ऑप्शन दिए रहेंगे, लेकिन मैं अभी डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। हमसे पूछा है एक सौ one forty four into root sixty four है, इसका मान ज्ञात करना है। अब हम फिर से करेंगे, सिक्सटी फोर का करेंगे गुणनखंड करेंगे। पहले सिक्सटी फोर का गुणनखंड कर लेते हैं। सिक्सटी फोर का गुणनखंड करते हैं तो सिक्सटी फोर में टू से डिवाइड आती है, टू से डिवाइड होता है तो टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा टू, टू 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 जा फोर, फिर से टू से जाएगा, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू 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 जा फोर, टू वन जा टू। यानी सबसे पहले हमने चौंसठ का गुणनखंड किया और हमको क्या मिल रहे हैं, टू टू के थ्री पेयर मिल रहे हैं। यानी सिक्सटी फोर के गुणनखंड में कितनी बार टू मिला हमको, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार टू मिला। यानी थ्री बार हमको क्या कर सकते हैं, इसका हम पेयर बना सकते हैं। टू के कितने पेयर बना सकते हैं, three pair, first pair, second pair, three pair. यानी हमने थ्री टू को क्या कर लिया, बाहर कर लिया। अब देखते हैं इसका वर्गमूल कितना आता है, दो दूना चार, चार दूनी आठ, यानी सिक्सटी फोर का वर्गमूल हमको कितना मिल गया है, एट मिल गया। अब हम क्या एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालेंगे, यानी एक सौ चौवालीस का फिर से क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। मैं आपके सामने कर रहा हूँ इसको। टू सेवन जा फोर्टी, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू एट जा टू एट, टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा एटीन। अब देखो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, यानी first pair, second pair, third pair, यानी हमको टू टू के टू पेयर मिले और थ्री का हमको क्या मिला, वन पेयर मिला। जब हमने एक सौ चौवालीस का वर्गमूल किया, हमको टू टू के कितने पेयर मिले, टू पेयर मिले। फर्स्ट पेयर का टू हमने लिख दिया, सेकंड पेयर का भी टू हमने यहाँ पे लिख दिया, और ये देखो थ्री का हमको वन पेयर मिला, हमने यहाँ पे थ्री भी लिख दिया। अब हम इसको, इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, यानी हम, हमको क्या मिल गया, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल कितना मिला, ट्वेल्व मिला। अब एक सौ चौवालीस का वर्गमूल हमको जब ट्वेल्व मिल चुका है, ट्वेल्व इंटू क्या करेंगे, एट करेंगे। जब हम ट्वेल्व से एट को इंटू करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, ट्वेल्व के टेबल हम क्या पढ़ेंगे, एट बार पढ़ेंगे और हमको क्या मिलेगा, इसका आंसर बताओ। ट्वेल्व एट जा होता है नाइन्टी सिक्स, यानी इसका मान क्या निकल गया है, नाइन्टी सिक्स निकल गया। ठीक है, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर एंड मेरी वीडियो पर जरूर कमेंट कीजिए। मैं इसका नेक्स्ट पार्ट अपनी अगली वीडियो में बनाऊंगा। Thanks for watching this video.